जवनपुर के बदलपुर फुर्द गाउं में बकरी चराने निकले ये वक की मंगलवार को दिन दहाड़ी धारदार हथियार से गला रेत कर हत्या कर दे गए उसका सवसाम करीब साड़े चार बजे घर से 600 मीटर दूर नाले के पास दिखा खबर लगते ही गाउं में संसनी फैल गई हत्या की वज़य अभी साफ नहीं हो सकी है अपर पुलिस अधिच्छ ग्रामेट त्रिभुवन सिंग के नेत्रित में पुलिस मामले की तहकीकात में जुटी है गाउनियासी मुहम्मद हारुन का उनिस वर्षी पूत्र कमरुजमा उर्फ निसार दो पहर में रोजाना की तरह घर से उत्तर 600 मीटर दूर नाले के पास बकरी चराने गया था साम करीब साड़े चार बजे नाले के उपर आम के पेड़ के नीचे सौच करने गए कुछ ग्रामेडों की नजर निसार के खून से लत्पत सव पर पड़ी उनके सौर मचाने पर सैकड़ों की संख्या में ग्रामेड जुट गए निसार की गर्दन का अधा हिस्सा धारदार हतियार से रेता हुआ था इसके अलावा सिर हाथ वा सरीर में अन्य कई जगे धारदार हतियार के घाव थी खबर लगते ही सीओ चोप सिंग वा परभारी निरिच्छक पमनकुबार उपाध्याय भारी पुलिस बल के साथ मौका ये वारदात पर पहुँच गए हत्या का कारण पूरी तरह से साब नहीं हो सका है हालंकी हारू ने थाने में दी गई तहरीर में आरोप लगाया है कि उसके बेटे की हत्या पुरानी रंजिस के चलते की गई है सुराग की तलास में पूलिस ने मौके पर खोरिंसिंग टीम वा खोजी कुत्ता बुलाया कोरिंसिक टीम ने घटनास्तर से अपने धंग से साच जुटाए खोजी कुत्ता घटनास्तर सुंगने के बाद पूर्व दिशा में करीब 500 मीटर तक जाने के बाद रुख गया करीब धाई घंटे बाद पुलिस्ताव को कोस्ट माटम के लिए ले गई ये वक्की हत्या से गहर में पोहरा मच गया है कारण को लेकार छेत्र में तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं